क्रोकोडाइल यानि मगरमच सबसे बड़े रेप्टाइल में से एक है क्या आप जानते हैं मगरमच जब किसी जानवर को खाता है या निगलता है तो मगरमच रोता है तो क्या वो उस जानवर को खाने के दुख में रोता है ऐसे ही कुछ इंट्रेस्टिंग सवालों के जवाब आप लोगों को इसी वीडियो में पता चलने वाले हैं तो बिना किसी देरी के वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट मगर मच की अलग-अलग परजातियां किसे भी तरह के पानी में रह सकती हैं मगर मच की बहुत से परजातियां खोजी जा चुकी हैं और लगभख सभी परजातियां खत्रे में हैं क्योंकि इनसान मगर मच का सिकार कर रहा है बहुत से अमेर लोग मगर मच की खाल को एक स्टेटर सिंबल की तरह से भी इस्तमाल करते हैं जिसकी वज़े से भी मगर मच्छों की प्रजातियां खत्रे में हैं मगर मच्छ के मुँ में 24 नुकूले दात होते हैं लेकिन फिर भी मगर मच्छ कुछ भी खाने की बज़े सिधा निगलना ज्यादा पसंद करते हैं क्या आप जानते हैं मगरमच अपने भोजन को पचाने और तोड़ने के लिए पथर के टुकड़े निगल जाते हैं। मगरमच 30 साल से लेकर 70 साल तक जिंदा रह सकते हैं। सबसे छोटा मगरमच ऋड़र्फ मगरमच है जो कि 5 फूर तक लंबा और 32 किलो तक वजनी हो सकता है। सबसे बड़ा मगरमच खारे पानी का मगरमच है जिसे साल्ट वाटर कोकोडाईल कहते हैं और जो 7 फोर तक लंबा और 1200 किलू तक वजनी हो सकता है माना जाता है कि मगरमच की प्रजाती एक प्राचीन प्रजाती है जो की डाइनासूर के समय से धर्ती पर है इसका मतलब ये है कि प्रजाती 240 मिलियन वर्स पुरानी प्रजाती है मगर मच फल सबजी नहीं खाते क्योंकि ये वो मानसारी होते हैं अपनी लंबी पूँच की वज़े से मगर मच पानी में 25 मिल प्रति घंटा की रप्तार से तैर सकते हैं एक मगर मच में मैमाल्स और रेप्टाइल्स दोनों के गुन होते हैं ऐसा इसलिए क्योंकि मगर मच जमीन पर होता है तो उसका हार्ट एक मैमाल की हार्ट की तरह काम करता है लेकिन जब मगरमच पानी में होता है तो उसका हार्ट एक रेप्टाइल के हार्ट की तरह काम करता है इसलिए मगरमच पानी में काफिस लंबे समय तक रह सकते हैं मगरमच जब किसी जानवर को खाता है या निगलता है तो मगरमच रोता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मगरमच किसी जानवर को खाते हुए बहुत सी एयर निगल जाते हैं और ये एयर आशु पैदा करने वाले लच रीमल ग्लेंड्स के संपर्क में आ जाती है जिसके वज़े से आशु निकलते हैं 99% मगरमच के बच्चे जीवन के पहले साल में बड़ी मचलियों और छेपकलियों के दोरा खा लिये जाते हैं मादा मगरमच एक समय में 10 से 60 अंडे देती है मगरमच अपने अंडे घोषलों या होल्स में देते हैं और अंडे से निकलने वाले मगरमच का लिंग घोषले के तापमान पर निरभर करता है मगरमच अपनी जेब ना तो हिला सकता है ना हे मुँ बाहर निकाल सकता है जेब का काम भोजन पचाने के लिए जूस उत्मन करना है या जूस लोहे को भी गला सकता है किसी भी कसेरुकी प्राणी में मगरमच का पेट सबसे ज़्यादा अमली होता है इस कारण ये अपने सिकार की हड़ियों सींग खुर आधि आसानी से पचा जाते हैं अपने पेट की अमलीता को उदासीन करने के लिए मगरमच छारी द्रोव छोड़ते हैं इसके कारण ही इनका पेट खुद पच जाने से बच जाता है मगरमच कभी भी अपने सिकार को जिंदा रहते हुए नहीं कारते फारते वे उसे खींच कर पानी में ले जाते हैं ताकि वह पानी में डूप कर मर जाए फिर वे उसके सरी को काट कर और चीर कर खाना प्रारम करते हैं मगर मच की एक अनोखी बात या है कि या अपनी एक आँख खोल कर सो सकता है मगर मचों को सास लेने के लिए पानी की सते के बाहर थोड़ी थोड़ी देर में आना पड़ता है लेकिन अवसकता पढ़ने पर ये पानी के भीतर 5-6 घंटे आराम से विता सकते हैं ज्यादा तर मगर मच अपना मुझ खोल कर सोते हैं मगर मच के गले के पीछे एक वालव होती है जिसके कारण ये पानी के अंदर भी अपना जबड़ा खोल कर रख सकते हैं मगर मच की खाल का इस्तमाल जूते जाकेट पर्स बनाने में किया जाता है अंतर राश्टी बजार में मगर मच के खाल से बने बैक्स और जाकेट की कीमत हजारों लाखों में होती है मगर मच के रक्त और पित्त की भी बहुत मांग अधिक है इसका इस्तमाल दवाईया बनाने में होता है इसके एक लीटर की रक्त की कीमत लगभग एक हजार रूपए है और इनके पित्त की कीमत लगभग 76,000 रूपए है अगर दोस्तों वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को कर लो लाइक और चैनल को पर पहली बार आयों तो चैनल को को सब्सक्राइब मिलते हैं अगरी वीडियो में तब तक के लिए धान्यवाद